नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है इंजिनियर राजा और आप देख रहे हैं इंजिनियर राजा टेक्निकल गुरू चैनल दोस्तो आज हम जिक्के का वीडियो सेट कर कुछ नए फाक्स के बारे में जानेंगे दोस्तों आज मैं आपको 10 ऐसे देशों के बारे में बताऊंगा जहांपे भारत के क्रेंसे की भेलिव वहांपे बहुत ही जादे है यानि किस देश में मेरा रुपिया डॉलर के जैसा महगा है तो ये आप इस वीडियो में जानेंगे तो चलिए देरना करते हुए वीडियो को सुरू करते हैं दोस्तों दसमें नमर पर है यूगांडा यूगांडा का मुद्रा का नाम है यूगांडान सिलीप और यह जो देश है पुर्वी अफ्रीका में यह लैंड लॉक एक देश है यानि कि यह देश चारो तरब से जमीनी से घीरा हुआ यहां पर कोई पहाड़ी वहाड़ी या कोई समुन्द्र नद्या नहीं है इसके पुर में केनिया उत्तर में सुडान और पच्छी में कॉगु जिसे देश मौजूद है वहाँ पर यह बहुत ही गरीब देश है यहां के बच्चे क्या हाला थे तो यह बहुत ही गरीब देश है यह एक इंडिया की एक रुपिया वहां पर होयाता है 50 रुपिया 86 यूगांडीं सिलिंग तो ये बहुत ही एक अच्छा ही बात है यूगांडा में हमारी रुपिया का नोमे नमर पर है कमबोडिया दोस्तों कमबोडिया दच्छिनपूर्व एसिया का भाग है ये Thailand, Vietnam और Malaysia जैसे देशों से घीरा हुआ है साथ ही कमबोडिया खुशूर्टी और पूरा तत्तो इतिहास के लिए जाना जाता है दुनिया का सुपरसीत मंदिर अंकुरवार्ट मंदिर कमबोडिया में ही है यहाँ पे देश बिदेश से लाखों में यातरी आते हैं यह अंकुरवार्ट मंदिर देखने के लिए क्यूंकि यह आकर्षक का केंदर बना हुआ है आप भी जाकि इस पालुथ उठा सकते हैं दोस्तों कमबोडिया में हमारे एक रुपे की बराबर 55 रुपे 33 कमबोडियान डियाल के बराबर हो जाता है यानि अगर आप 10,000 रुपे लेकर भी कमबोडिया जाते हैं तो आप मज़े से पूरे देश घूम सकते हैं और वहां का निरेक्शन कर सकते हैं अंकुरवाट मंतिर भी जग सकते हैं आठवे नंबर पे है परागवे यह दच्छिन अमरीका के मद्ध भाग में बसा हुआ देश है यह दुनिया के चंद देशों में से है जिनकी सीमाय समुंदर को नहीं छूती यानि कि यह लेंड लोक देश है परागवे जो है प्राकि परागयान गयाराने के बराबर हो जाता है यानि अब ही यह आपके बहुत ही खुषूत डिस्टीनेशन हो सकता है कि साथवे नंबर पे है उजबिकिस्तान सोवियत रूस से अलग हुआ यह देश तासकान समरकन और वुखारा जैसे सहरों से यह परसीद है यहां पर उगव लाइक है दोस्तो छठे नंबर पहला ओस यह दचिन पूर्वे एसिया में एक डेश है इसकी सीमा उत्यवी मयामार पाच्छी में सुडान से यह देश यहां पर मिलती है इसे हजार हाथों की भूमी भी कहा जाता है यह देश मेकांग नदी और पहारो लेकिये लिए 70 रूपिया उन्ट चालेस लियोग किप के बराबर हो जाता है जो बहुत ही अच्छा है और वहां पर आपको बहुत ही ऐप ही अफोरूरिश्यूइटाव यहां पर जाकर गूमने का और यहां पर अच्छी बात दोस्तों यह है कि यहां पर बीजा उन्हें रावल की सुल्धा यह पच्छिम अफ्रीका के बहुत ही गरीब देश है यहाँ भी मेरी मुद्रा के भिरू बहुत जाद है यहाँ इंडिया की 1 रिपिया 137 रिपिया 186 गुनियान फ्रेंक के बरावर है चौते नमबर पे है सिर्या लियोन सिर्या लियोन बहुत ही गरीब देश है यहां पे अर्थ वेस्ता काफी तरह खतम हो चुका है यहां पे हर आदमी बहुत ही गरीब है कंगाले का हला थे यहां पे बहुत ही जादे गरीब है जो आप यहाँ पर इस पिक में आप देख रहे होंगे यहाँ भी इंडिया की पैसे की भेलू जादे हैं एक रुपिया इंडिया की वहाँ पर हो जाता है 138 रुपिया 20 पैसा सिर्या लियाउन के बराबर हो जाता है तीसे नमर पर वियतनम वियतनमी मुद्लता का नाम है वियतनमी डौंग यहाँ भी इंडिया की एक रूपीय वहाँ के यह सु возможность यहां पर यह सुतन है पर आड़ यह बहुत ही अच्छी बात है दूसरे नमबर पे हैं इंडोनेसिया बाली सुमाडी दीपो के जैसा देश है ये इंडोनेसिया सुदूरपूर में ये आस्ट्रेलिया के पास है यहां भी भारतिय रूपिय के जल्बे है यहां इंडोनेसिया में इंडिया के 1 र४या 360 र४इया 65 रूपया के बराबर हो जाता जो आपने आप में बहुत ही अच्छी और बहुत ही संदार भली बात है हर साल इंडोनेशिया लाखो भार्तीय घूमने के लिए जाते हैं आप भी बहुत ही कम पैसों में इंडोनेशिया की यात्रा कर सकते हैं जो आपके लिए भी ओपर्शुनिटी है दोस्तो इस लिस्ट में नंबर वन पर है इरान मिडिल इस्ट में भारत का सयोगी देश इरान अफगनिस्तान पाकिस्तान और इराक जैसे देशों से घिरा हुआ है दोस्तो यहां पे इंडिया की एक रुपिया व को सकते हैं तो आप यहां पे अर्थ वरस तक काफी भिर्परीं betॉald गुष्ट हुई हैं दोस्तों यहां पर काफी सारे यति हासे अस्तल है जिसे देखने के लिए देश-विदेश से परितक यहां पर आते हैं दोस्तों यहां वेल्यां पर इसके अलवा हंगोई मॉंगोलिया सीरलंका नेपाल बहुत सारे ऐसे देश है जहां पर इंडिया की एक रुपय की भेलू उस देश में बहुत ही जादे हैं अगर आप 10,000 रुपय भी लेके जाते हैं इस सब देश में तो आप मज़े से पूरे देश घूम सकते हैं और खाप है पैसे की और इस देश में आप घूम भी भी सकते हैं वह भी बहुत ही कम खर्चे पर तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कॉमेंट में जरूर बताईएगा लाइक और सेर जरूर कर ले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को प् भूलिएगा दोस्तों तो जब तक के लिए जाए हिंद हुआ है कि अ कि